नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। जब खामोश आँखों से बात होती है तो ऐसे ही मोहब्बत की शुरुआत होती है। तेरे ही ख्यालों में खोए रहते हैं, न जाने कब दिन और कब रात होती है। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी बधाई हो। तो चलिए अब शुरू करते हैं। जरूरी नहीं कि आप हर फील्ड में अच्छे हों, लेकिन कोई तो फील्ड ऐसी होगी जिसमें आप सबके बाप हों। ये क्या सोचेंगे, वो क्या सोचेंगे, दुनिया क्या सोचेगी। अरे इससे ऊपर उठकर कुछ सोचो तो जिंदगी सुकून का दूसरा नाम हो जाएगी। जिससे किसी की उम्मीद नहीं होती, अक्सर वही लोग कमाल करते हैं। हर वक्त दूसरों की सफलता के बारे में जानने की बजाय आप खुद की सफलता पर काम करिए और ऐसा कमाल कर दिखाइए कि लोग बस आपको देखते रह जाएं। पतझड़ हुए बिना पेड़ पर नए पत्ते नहीं आते, ठीक उसी तरह परेशानी और कठिनाई सहे बगैर इंसान के अच्छे दिन नहीं आते। सच्चाई और अच्छाई की तलाश में पूरी दुनिया घूम लो, अगर वो हमारे अंदर नहीं है तो कहीं नहीं है। बीते हुए को नहीं बदला जा सकता, लेकिन भविष्य आपके हाथ में है। चाहो तो यूं ही बैठकर बर्बाद कर दो या फिर मेहनत करके भविष्य उज्जवल कर लो। अब ये सब आप पर डिपेंड करता है कि आपको क्या करना है। हम कई बार असफल हो सकते हैं, लेकिन हार नहीं सकते। सफल होने के लिए हमें खुद पर भरोसा करना होगा। हर बंद रास्ते के बाद एक नया रास्ता खुलता है। अगर आप कल गिर गए थे तो आज उठिए और आगे बढ़िए। कामयाब होकर आप बेहतर इंसान नहीं बनते, बल्कि बेहतर इंसान बन के आप कामयाब होते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग यानी कि लकी कलर पीला यानी कि येलो रहने वाला है और जो लकी नंबर है भाग्यशाली अंक वो आज के लिए नंबर तीन रहेगा। आज मित्र परिवार में से कोई व्यक्ति जिनकी वजह से आपको तकलीफ का सामना करना पड़ रहा था, वही व्यक्ति फिर से आपके करीब आने की कोशिश कर रहे हैं। उनके साथ व्यवहार करते समय ज्यादा सतर्कता बरतिएगा। करीबी रिश्तों से भी आज आपको मानसिक तकलीफ होने की आशंका बन रही है, तो जितना हो सके उतना उनसे दूरी बनाकर रखिए, तभी आपके लिए और आपके काम के लिए ज्यादा बेहतर रहेगा। वरना आप जो है मानसिक चिंताएं आपकी बढ़ सकती हैं और आप जो काम करते हैं अपना जॉब या बिजनेस वगैरह वो भी आज ठीक ढंग से नहीं कर पाएंगे इस चीज के कारण। तो प्लीज आप दूरी बनाकर रखिए खुद से, तो इन लोगों से तो ज्यादा बेटर रहेगा।
इसी के साथ ही आज कोई बेहतरीन कई लोगों को शुभ समाचार मिलने की संकेत भी नज़र आ रहे हैं, जैसा कि सितारे कहते हैं। और कोई मनोवांछित काम भी आज पूरा होने से मन में बहुत ही अधिक सुकून, खुशी, आनंद मिल सकता है आपको। घर के वरिष्ठ व्यक्तियों की सलाह पर ज़रूर ध्यान दीजिए। हो सकता है कि आपका ही भला हो इसमें तो आपको ऐसे उचित मार्गदर्शन की बेहद ज़रूरत है। राजकीय जो कॉन्टैक्ट्स हैं, आज काफ़ी हद तक लाभदायक साबित हो सकते हैं। आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहेंगे ये जो कॉन्टैक्ट्स हैं। आज किसी अन्य व्यक्ति के हस्तक्षेप से आपके लिए दिक्कतें उत्पन्न हो सकती हैं, स्पेशली जहाँ पर आप काम करते हैं। कोई आर्थिक नुकसान होने की भी आशंकाएँ बन रही हैं, लेकिन इस समय आप आपकी जो अपनी ईगो है और गुस्सा है, उस पर काबू करना बेहद ज़रूरी है। नहीं तो काम और भी ज़्यादा बिगड़ सकता है। तो ध्यान रखिए, आपको अपने स्वभाव जो है उसको नॉर्मल करना होगा, तभी आपके लिए आज जो है बेटर रिज़ल्ट देखने को मिल सकते हैं। तो प्लीज़ आप आज ठंडे दिमाग से हर चीज़ को सोचिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। इसी के साथ ही आज आध्यात्मिक स्वरूप से आपकी प्रगति आसानी से हो रही है, जिसकी वजह से भावनात्मक बातों में आपको जो है मैच्योरिटी भी आ रही है। भावनात्मक रूप से संतुलित बनाए रखने की वजह से भौतिक जगत के जितने भी लक्ष्य होंगे, उनके प्रति कुछ ना कुछ आप प्रगति देख पाएँगे। आज आपको मानसिक सुकून तो मिलेगा ही, क्योंकि आपका जो रुझान है धार्मिक चीज़ों में ज़्यादा बढ़ता हुआ नज़र आएगा। इसी के साथ ही भगवान का शुक्रिया अदा करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आज ज़्यादातर समय घर की व्यक्तिगत गतिविधियों को पूरा करने में आपका स्पेंड हो सकता है। समय जो है शांतिदायक लग रहा है। धर्म कर्म के मामलों में इंटरेस्ट तो बनेगा। आज कुछ समय अपने इंटरेस्ट से रिलेटेड कार्यों को करने में भी समय स्पेंड हो सकता है। तो आज वही करें जो आपका दिल करता है। इससे जो है आपको आत्मिक खुशी भी मिल सकती है। साथ ही में संतान की किसी गलत गतिविधि की वजह से कुछ समय के लिए आपको चिंता भी हो सकती है। आपको जो है ध्यान रखना होगा। इसी के साथ ही आज आप समझदारी और सूझबूझ से समस्याओं का हल निकाल सकते हैं। इस समय पैसा कहीं ब्लॉक होने की शंका भी नज़र आ रही है तो लेन देन करते समय आपको सोच समझ कर करना होगा। उधार पैसा तो प्लीज़ आप बिल्कुल भी मत दीजिएगा तो ही बेटर होगा। और अगर आपका पैसा कहीं फंसा हुआ है तो जल्दी से जल्दी निकालने की कोशिश कीजिएगा, यही आपके लिए बेटर रहेगा। तो अब आगे बढ़ लेते हैं, बात करते हैं बिज़नेस और कैरियर की। आज व्यवसाय में नए जनसंपर्क आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। क्वांटिटी के साथ साथ क्वालिटी पर आपको ध्यान देना है। क्वालिटी को जरा बेहतर बनाइए तो यकीन मानिए आपका बिज़नेस जल्दी ही ग्रो कर पाएगा। इस समय आपको उचित ऑर्डर्स मिलने के योग भी बन रहे हैं। लेकिन आज जो है इनकम की स्थितियाँ कुछ कम रहेंगी, ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत कीजिए। लेकिन धीरे धीरे सब कुछ ठीक होता जाएगा, क्योंकि इस हर दिन जो है वो एक जैसा तो नहीं होता। तो प्लीज़ आप चिंता मत कीजिएगा, जल्द ही आपके इनकम के स्रोत जो है वो भी बढ़ते नज़र आएँगे।
पैसों से रिलेटेड कई लोगों की यहाँ चिंता दूर हो सकती है, जिनको चिंता लगी हुई थी। और हाँ, मेहनत ज़रूर कीजिएगा, उसको मत पीछे हटाने दीजिए। साथ ही में आज व्यापार और कारोबार के लक्ष्यों को हासिल करने के लिए बहुत ही ज़्यादा कई लोगों को जो है मेहनत करनी पड़ सकती है। इसी के साथ ही आज आप में भरपूर ऊर्जा भी रहेगी, जिसका आप पॉजिटिव रूप से जो है इस्तेमाल कर, कर सकते हैं, बल्कि आपको करना भी चाहिए। साथ ही में आज नए ऑर्डर मिलने की वजह से ओवर टाइम भी करना पड़ सकता है। जो लोग जॉब करते हैं उनको भी ज़्यादा टाइम जो है अपने जो है यहाँ पर जॉब करते हैं वहाँ पर स्पेंड करना पड़ सकता है, तो आज घर के लिए थोड़ा लेट हो सकते हैं। साथ ही में आज काम से रिलेटेड हुए गलत फैसलों का ध्यानपूर्वक अवलोकन करें। आपका जो फैसला है कहीं गलत ना होने पाए, आपको इसके पहले ही जांच पड़ताल कर लेनी चाहिए। सारी इन्फॉर्मेशन लेकर ही आप किसी नतीजे पर पहुंचिएगा, तभी आपके लिए उम्दा रिजल्ट मिल सकते हैं। तो ये बात की करियर की, तो अब बात कर लेते हैं आज की लव लाइफ के बारे में। तो लव लाइफ कह रही है कि घर के वातावरण को खुशनुमा बनाए रखने के लिए कुछ समय उनके साथ स्पेंड करें और मनोरंजन से रिलेटेड प्रोग्राम भी बनाइएगा। प्रेम संबंधों में जो है नजदीकियां आती चली जाएंगी, जिससे आपको बहुत ही बढ़िया फील हो सकता है। पार्टनर का कई लोगों को साथ ना मिलने की वजह से अकेलापन महसूस हो सकता है। पार्टनर के प्रति गुस्सा भी बढ़ सकता है, तो प्लीज इससे जो है मानसिक शांति तो भंग होगी ही, आपकी सेहत पर, आपके बिजनेस पर, आपकी जॉब पर इसका असर देखने को मिल सकता है। तो प्लीज अपने जो गुस्सा है उनको जरा संभाल कर रखिएगा, काबू में रखिए। जल्दी ही आप लोगों को मनचाहा साथी मिल सकता है जिनको वो नहीं मिला है। और आज साथ में सितारे ये भी कहते हैं कि किसी बाहरी मुद्दे को लेकर पति पत्नी के बीच में बहस भी छिड़ सकती है। अविवाहितों के लिए समय तो बहुत बढ़िया है, बस आपको जो है आपस में जो है मेलजोल बनाकर रखना पड़ेगा। तो अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं स्वास्थ्य की। तो आज स्वास्थ्य कह रहा है कि बढ़िया तो है, लेकिन वर्तमान परिस्थितियां और अत्यधिक सर्दी से अपना बचाव रखना आपके लिए बेहद जरूरी है, तो रखिएगा ख्याल अपना। सेहत में पॉजिटिव रिजल्ट नजर आ रहे हैं, बदलाव अच्छे नजर आएंगे। हड्डियों से रिलेटेड कई लोगों को तकलीफ हो सकती है, तो अपना प्लीज इलाज करवाइएगा। कई लोगों को नसों में खिंचाव हो सकता है, दर्द की समस्याएं रह सकती हैं। योगा और व्यायाम करने पर ध्यान दीजिए, आपकी सेहत जो है पुनः ठीक हो सकती है। तो चलिए अंत में बात कर लेते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय कहता है कि आज आपको जो है घर में टूटी फूटी जो चीजें हैं प्लीज उनको बाहर निकाल दीजिए और हाँ, जालें जरूर निकाल दीजिएगा। इससे जो है वास्तु दोष होता है, तो प्लीज वास्तु दोष को दूर करने की कोशिश करें, तभी आपके घर में आर्थिक स्थितियां मजबूत रहेंगी और आपसे घर में प्रेम प्यार रहेगा। और हाँ, घर में अगर आपने जो है सफाई नहीं की है तो जरूर पूरे पूरे घर की कोने कोने की सफाई कराइए, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।